हेलो एवरीवन, चलिए हम लोग boat And Stream को और आगे लेकर चलते हैं। इसमें कुछ मैं नया क्वेश्चन लेके फिर आपके सामने आ गया हूं। एक नाव धारा की दिशा में पांच घंटे में अट्ठाईस किलोमीटर की दूरी तय करता है। बेसिक क्वेश्चन रहेंगे इसमें भी, आगे बढ़ते चले जाएंगे हम लोग, धीरे धीरे लेवल बढ़ते चले जाएगा। जबकि उतने ही समय में धारा के विपरीत तेरह किलोमीटर की दूरी तय करता है। तो धारा की चाल कितनी है और शांत जल में नाव की चाल कितनी है। A boat covers a distance of twenty-eight kilometers in five hours in the direction of the stream, while the same time cover the distance while the, while in the same time cover the distance of thirteen kilometer in the opposite of stream. Then how much is the speed of stream and how much is the boat's speed in still water? मैं u v के बारे में आपको बता चुका हूं, उसी को लेकर चलेंगे, उसी से ये सारे क्वेश्चंस बनते चले जाएंगे। U, V और x, y हमको याद होना चाहिए, ठीक है। तो u हम लोग क्या लेकर चल रहे थे, u speed of boat और person in the direction of the stream, ठीक है, धारा की दिशा में नाव की चाल या व्यक्ति की चाल। इसमें यहाँ पे क्या नाव की चाल दिया है तो नाव खेल के चलेंगे, धारा की दिशा में नाव की चाल, ये u है, इसी को लेकर चल रहा है। तो कैसे निकलेगा ये down speed, down stream speed कैसे निकलेगा? अट्ठाईस किलोमीटर की दूरी तय करता है तो अट्ठाईस कितने घंटे में, पांच घंटे में, यही तो क्वेश्चन में दिया हुआ है, ठीक है। ये हो जाएगा five point six kilometre per hour. U answer नहीं है ये। उसके बाद v की आवश्यकता पड़ेगी, धारा के विपरीत, धारा के विपरीत भी दिया हुआ है, वहां पे क्या दिया हुआ है, तेरह किलोमीटर की दूरी तय करता है उतने ही समय में, उतने ही समय में थर्टीन बाई फाइव उतने ही समय में दिया हुआ है और फाइव आवर्स पहले दिया हुआ था, ठीक है। ये हो जाएगा two point six kilometre per hour, यह हो जाएगा u और v, ठीक है। क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है आगे, तो धारा की चाल कितनी है और शांत जल में नाव की चाल कितनी है, धारा की चाल और नाव की चाल निकालनी है, ठीक है। नाव की चाल हम x लेते थे और ये y लेते थे, धारा की चाल y लेते थे। तो ये हो जाएगा देखो u plus v by two और ये हो जाएगा u minus v by two. Her question में ऐसा ही होगा, ठीक है। U plus v by two, u minus v by two, ठीक है। चलिए यहां पे देख लेते हैं, u plus v five point six है क्या ये, फाइव पॉइंट सिक्स और two point six divided by two, ये क्या है, speed of boat in still water, मतलब पर्टिकुलर स्पीड ऑफ बोट है वो, ठीक है। यहाँ से पाँच दो सात, अब एक एट, छः दूनी एट पॉइंट टू, और यहाँ से आ गया कितना आ गया यहाँ से four point one kilometre per hour.
ये कितना आ जाएगा देखो, 5.6 माइनस 2.6 डिवाइडेड बाय 2, ये तो ऐसा हो गया 3 बाई 2, ये हो जाएगा 1.5 किलोमीटर पर आवर, ये ऐसा हो जाएगा। ठीक है, तो धारा की चाल, नाव की चाल, एक्स why you we क्या है मैं पहले पार्ट में बता चुका हूं। ठीक है, ये ऐसा लिख लेते हैं, ये नाव या बोट का जो स्पीड है वो है ये, और ये स्ट्रीम का है या धारा का है, स्ट्रीम का है। हर क्वेश्चन में यही रहेगा। ठीक है, अभी और क्वेश्चन कुछ करके देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, एक नाव धारा की दिशा में 48 किलोमीटर की दूरी 4 घंटे में तय करता है, जबकि उतने ही समय में धारा के विपरीत 30 किलोमीटर की दूरी तय करता है, तो शांत जल में नाव की चाल कितनी है? A boat covers a distance of 48 kilometer in 4 hours in the direction of the stream, while in the same time 30 kilometer distance in the opposite to the stream. Then what is the speed of the boat in still water? इसमें शांत जल में नाव की चाल पूछी, मतलब x को पूछा हुआ है, ये शांत जल में नाव की चाल x को पूछा हुआ है। U V यहां से क्लियर दिखाई दे रहा है, u कितना है यहाँ पे 48 किलोमीटर 4 आवर्स में, तो 48 बाई 4, बारह चौक अड़तालीस, तो 4, ये 12 किलोमीटर पर आवर। V वैसे ही क्या दिया हुआ है, उतने ही समय की बात कर रहा है, ज्यादातर ऐसे ही रहेगा क्वेश्चन में, वर्ड्स वैसे ही रहेंगे, उसमें कोई बदलाव नहीं होता है। 7.5 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, अब इसमें क्या पूछा हुआ है क्वेश्चन में कि शांत जल में नाव की चाल, मतलब x पूछा हुआ है, और x क्या है, x u plus v by two, सीधा सीधा ये 12 प्लस 7.5 बाई 2, ये कितना हो जाएगा, सात दोनों 19.5 बाई 2। ठीक है, इसका आधा 20 का आधा 10 होता है, और ये कितना हो जाएगा, दो निया अट्ठारह होता है क्या, ठीक है। उसके बाद ऐसा हो जाएगा ये 9.75, 9.75 किलोमीटर पर आवर, ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन इजी है, आपसे भी बन जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। ये इस टाइप का दो क्वेश्चन था, नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है, देखते हैं उसमें क्या है। एक नाव धारा की दिशा में किसी दूरी को 3 घंटे में तय करता है, जबकि धारा के विपरीत उतने ही दूरी को 7 घंटे में तय करता है। यदि शांत जल में नाव की चाल 5 किलोमीटर प्रति घंटा है तो धारा की चाल कितनी है? ठीक है, A boat covers a certain distance in 3 hours in the direction of the stream, whereas in, whereas in the opposite of the stream covers the same distance in 7 hours. Distance same है, ध्यान रखेंगे।
If the boat's speed is 5 kilometre per hour in still water, then how much is the speed of stream? Speed of stream यानी कि y निकालना है अपने को। X पता है, शांत जल में नाव की चाल 5 किलोमीटर प्रति घंटा, मतलब x पता है। डिस्टेंस सेम है, धारा की दिशा में हो या धारा के विपरीत हो, डिस्टेंस सेम है। जाने का जो है जितना दूरी जाता है उतना ही दूरी आता है, वो डिस्टेंस तो सेम है, ठीक है। और speed is equal to distance by time, तो distance is equal to speed into time, distance is equal to speed into time. Speed जब जाता है तब x प्लस वाई होता है, जब जाता है तब x प्लस वाई होता है, जुड़ जाता है। और टाइम कितना लेता है जाने में, देखो क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में, धारा की दिशा में किसी दूरी को 3 घंटे में तय करता है, ये 3 time, speed into time, sorry हाँ स्पीड इंटू टाइम, डिस्टेंस हो गया ये, ये डी, ये डी। जब वापिस आता है तो x माइनस वाई होता है, और कि, कितने देर में वापिस आता है वो, 7 घंटे में वापिस आता है, आने में उसको ज्यादा समय लगता है, ये 7। Speed into time, speed into time, speed into time, distance दोनों का इक्वल है, डिस्टेंस दोनों का इक्वल है, जितना जाता है उतना ही आता है। यहां पे क्या दिया हुआ है, नाव की चाल दी हुई है, मतलब x दिया हुआ है 5 प्लस वाई इंटू थ्री, और यहां से 5 माइनस वाई इंटू सेवन। ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं, बहुत बड़ा कैलकुलेशन नहीं है ये। पाँच तिया पंद्रह, और यहाँ से थ्री वाई और सात पंचे पैंतीस माइनस सेवन वाई, ये ऐसा हो गया। और इसको इधर ट्रांसफर कर लें क्या, हाँ मैं इसको इधर ट्रांसफर कर लेता हूँ, सात तीन दस टेन वाई, और इसको इधर ट्रांसफर करेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी, ट्वेंटी होगा ना, हाँ, तो y is equal to two kilometre per hour. सब चीज़ किलोमीटर पर आवर में चल रहा है, तो y is equal to two kilometre per hour, ये हमारा आंसर हो जाएगा। क्या चीज़ है ये, धारा की चाल, तो धारा की चाल two kilometre per hour, easy है। यहाँ पे मेन है, यही चीज, यही चीज़ है, इसको आप लिख लिए तो आगे सॉल्व हो जाएगा, बाकी तो सॉल्यूशन है, ठीक है। अभी और क्वेश्चन ऐसा है उसको भी कर करके देखते हैं, समझ में आ जाएगा। चलिए देखते हैं, boat And Stream तो एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है ही, क्वेश्चन भी इंटरेस्टिंग होते हैं। एक व्यक्ति किसी निश्चित दूरी को धारा की दिशा में 4 घंटे में तय करता है, जबकि धारा के विपरीत उतनी ही दूरी को 8 घंटे में तय करता है। अभी जैसा क्वेश्चन देखे हैं इससे पहले वाला वैसा ही है। यदि धारा की चाल 2 किलोमीटर प्रति घंटा है तो व्यक्ति की चाल कितनी है? अभी व्यक्ति की चाल पूछा हुआ है, ठीक है, वो नाव की चाल पूछा हुआ था वैसे ही, ठीक है। A person covers a certain distance in 4 hours in the direction of the stream, whereas the covers the same distance in 8 hours in the opposite of stream. If the speed of the stream is 2 km per hour, then how much is the person's speed? वैसा ही है, उसमें x पूछा था, इसमें y पूछा है। X डिस्टेंस तो इक्वल होगा, और यहाँ पे क्या दिया हुआ है, धारा की चाल टू किलोमीटर, स्पीड का स्पीड दिया हुआ है स्ट्रीम का टू, ऐसा इनटू किससे मल्टीप्लाई करेंगे, चार घंटे में जाने में, और x माइनस यहाँ पे टू ही रहेगा, ये आठ घंटे आने में लगता है, ऐसा यही तो दिया हुआ है क्वेश्चन में, ठीक है। डिस्टेंस इक्वल है तो जाएगा four x plus eight is equal to eight x minus sixteen, ये ऐसा हो गया। यहां से मैं इसको इधर ट्रांसफर कर लेता हूं, आठ या चौबीस होता ट्वेंटी फोर, और यहां से इसको मैं इधर ट्रांसफर फोर एक्स हो गया, x is equal to यहाँ पे six kilometre per hour, x is equal to क्या आ गया, सिक्स किलोमीटर पर आवर, यानी कि व्यक्ति की चाल कितनी है, सिक्स किलोमीटर पर आवर, ठीक है। स्पीड ऑफ पर्सन क्या हो जाएगा, six kilometre per hour. Question easy है, इसमें कोई बड़ी वाली बात नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं, एक व्यक्ति पांच घंटों में नदी के धारा के विपरीत की दिशा में ग्यारह किलोमीटर और उतने ही समय में नदी के धारा की दिशा में छब्बीस किलोमीटर तैरता है, तो नदी का वेग क्या है? ठीक है, बहुत अच्छा प्रश्न है। ऐसा लगे क्वेश्चन में कुछ दिया नहीं हुआ है, निकालना इतना सारा है। A person can swim eleven swim eleven kilometre in five hours in the opposite of the river stream and in the same time he can swim twenty-six kilometer in the direction of the river stream. What is the speed of the river stream? U V वाला प्रश्न है फिर से, U direction of the stream, तो क्या है ये 26 किलोमीटर तैरता है क्या, फाइव आवर्स में 26 बाई फाइव ऐसा ले लेंगे, ठीक, ये कितना हो जाएगा 5.2 किलोमीटर पर आवर। V कितना तैर लेता है वो इलेवन, इलेवन बाई टू, ये टू नहीं आएगा फाइव आएगा, फाइव है ना टाइम, हाँ two point two kilometre per hour. अब क्या निकालना हमको, नदी की धारा का वेग क्या है, धारा का वेग यानी कि y निकालना है हमको, u minus v by two, ये निकालना है। Five point two, five point two, two point two divided by two, यहाँ से थ्री बाई टू, ये one point five kilometre per hour, ये हमारा आंसर हो जाएगा one point five kilometre per hour. आसान है, लेकिन कभी कभी क्या है समझ में नहीं आता, यूवी वाला है एक्स वाई वाला है, क्वेश्चन करेंगे तो समझ में आएगा, वो सॉल्यूशन तो इजी रहता है, ठीक है। चलिए अभी और एक क्वेश्चन है, ये थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आया हुआ था, इसमें बहुत लोगों ने गलती कर दिया, देखते हैं वो क्या था। देखेंगे क्वेश्चन ध्यान से सुनेंगे, बहुत अच्छा प्रश्न है। देखा जाए तो ये वॉल्यूम का प्रश्न है।
तीन मीटर गहरी और 40 मीटर चौड़ी नदी का वेग दो किलोमीटर प्रति घंटा है। एक मिनट में कितने जल का बहाव होगा? एक्चुअल में ये एरिया, सरफेस एरिया, वॉल्यूम का क्वेश्चन ही है, लेकिन ठीक है, बोट का यूज हुआ है, नदी का यूज हुआ है, बहाव का यूज हुआ है करके यहाँ लिए। The speed of three metre deep and forty metre wide river is two kilometre per hour. How much water will flow in a minute? एक मिनट में कितना पानी बह जाएगा? बहुत अच्छा प्रश्न है, ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ था। ठीक, तो चलिए इसको देखेंगे कैसे बनाना है। एक मिनट में कितना पानी बह गया वही निकालना है अपने को। तो पहले इसका वॉल्यूम क्या दिया हुआ है, तीन मीटर गहरी, तीन मीटर गहरी और चालीस मीटर चौड़ी, मीटर मीटर में ध्यान देंगे, चालीस मीटर चौड़ी, चालीस मीटर चौड़ी, ओके। और क्या दिया हुआ है, और वेग जो दिया है टू किलोमीटर पर आवर, दो किलोमीटर, लेकिन एक किलोमीटर है उसको मीटर में चेंज करेंगे, टू इंटू वन थाउजेंड, ये हो गया मीटर। ये तो पूरे एक घंटा का हो गया, ये तो पूरा एक घंटा का हो गया। हमको कितना निकालना है, एक मिनट का निकालना है, ठीक है। उसको साठ से क्या करेंगे, भाग दे देंगे, एक मिनट का निकल के सामने आ जाएगा। वॉल्यूम निकाल रहे हैं कुल मिला के, क्या हो रहा है, तीन मीटर गहरा है, चालीस मीटर चौड़ा है, दो किलोमीटर पर प्रति घंटा है, तो टू हमको मीटर में चाहिए, किलोमीटर था मीटर, वन थाउजेंड से मैं मल्टीप्लाई कर दिया। उसके बाद एक मिनट का चाहिए तो मैं सिक्सटी से उसको क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। अब ऑप्शन में देखेंगे आप twelve hundred metre cube, eighteen hundred metre cube, four thousand metre cube, eight thousand metre cube. इसको सॉल्व कर लेंगे यहाँ से, यहाँ से इसको कैंसिल कर लें क्या, ठीक है, थ्री टू जा और ये टू टू जा और यहाँ से आ गया फोर और ये थाउजेंड, फोर थाउजेंड मीटर क्यूब, सब मीटर में था, मीटर क्यूब। इतना पानी क्या हो जाएगा, बह जाएगा। एक मिनट में कितने जल का बहाव हो जाएगा, फोर थाउजेंड मीटर क्यूब, इतना पानी जल का बहाव होगा एक मिनट में। बहुत अच्छा प्रश्न था ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक व्यक्ति नदी के बहाव की दिशा में बत्तीस किलोमीटर, बहाव के विपरीत चौदह किलोमीटर की दूरी तय करता है। प्रत्येक दूरी के लिए छह घंटे लेता है वो, दोनों में बहाव की गति क्या होगी? A person covers thirty two kilometre in the direction of the river flowing and fourteen kilometre in the opposite and takes six hour for each distance. What will be the speed of stream? ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ था। स्पीड ऑफ स्ट्रीम निकालना है तो यू देखो यहां से थर्टी टू किलोमीटर क्या है, कितना है सिक्स आवर्स में, तो थर्टी टू बाई six kilometre per hour. आप चाहे तो सॉल्व कर सकते हैं। वी फोर्टीन दिया हुआ है क्या? हाँ, fourteen, fourteen by six kilometre per hour. आप चाहे तो सॉल्व कर सकते हैं। हमको और आगे सॉल्यूशन जाना है इसलिए मैं आगे सॉल्व करूंगा उसको डायरेक्ट। अब वो पूछा हुआ है कि बहाव की गति क्या होगी, स्पीड ऑफ स्ट्रीम, तो y आता है और y क्या होता है, u minus v by two, यानी कि वन अपॉइंट टू, और ये क्या है thirty two by six minus fourteen by six, ये वन अपॉइंट टू ये ऐसा ले लिए, और यहाँ से हम लोग माइनस कर लेंगे, ट्वेल्व माइनस फोर एट आ गया और ये एटीन आ गया, एटीन बाई सिक्स ये ऐसा हो गया, छः तीन अठारह होता है क्या, थ्री टाइम्स कैंसिल हो गया, three by two one point five kilometre per hour, ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक, और ऑप्शन में वन पॉइंट फाइव को ये वन एंड हाफ दिया हुआ है, ऐसा लिख सकते हैं one and half kilometre per hour, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, समझ में आना चाहिए, कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो क्वेश्चन इजीली बन जाएगा। अभी और क्वेश्चन है उसको भी करके देख। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शांत जल में एक नदी की प्रवाह की चाल एक नाव की चाल का एक तिहाई है। देखो ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आता है और ये आया भी हुआ है, ध्यान से सुनेंगे। यदि ए नदी के प्रवाह के अनुकूल तीन घंटे चलती है और फिर नदी के प्रवाह के प्रतिकूल तीन घंटे चलती है और यह अपने प्रारंभिक बिंदु से अट्ठारह किलोमीटर पीछे रह जाती है, ठीक है, तो शांत जल में नाव की चाल कितनी है? बहुत अच्छा प्रश्न है। ऐसे क्वेश्चंस में एग्जाम स्टूडेंट जो हैं कंफ्यूज हो जाते हैं। ठीक है, the speed of flow of a river in the still water is one third of the speed of the boat. ठीक, if A runs for three hours downstream then runs for three hours upstream, then it lacks eighteen kilometre from the starting point. How much is the boat speed in still water? बहुत अच्छा प्रश्न है, ऐसा क्वेश्चन आपसे बनना चाहिए। ठीक है, हम लोग क्या लेकर चलते थे, नाव की चाल, ध्यान से समझेंगे, बहुत सॉल्यूशन बहुत इजी है, समझना है बस। नाव की चाल, speed of boat x kilometre per hour लेके चलते थे, हाँ यही लेके चलेंगे, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं, एक्स किलोमीटर पर आवर। लेकिन यहां पे क्या दिया है कि जो प्रवाह की चाल है, स्पीड ऑफ स्ट्रीम है, जो नाव की चाल है उसका क्या है, वन थर्ड है, उसका क्या है वो वन थर्ड है, यानी कि जो y है यहाँ पे x by three kilometre per hour है, ऐसा वो दिया हुआ है। पहला ही लाइन में बहुत लोग कंफ्यूज रहेंगे, एक तिहाई है क्या, एक तिहाई कैसा एक तिहाई, इसको हम लोग क्या ले लिए, एक्स किलोमीटर पर आवर ले लिए।
तो ये हो जाएगा x by three kilometre per hour, कोई दिक्कत नहीं है। अब आगे चलेंगे, तीन घंटे चलती है, फिर प्रतिकूल तीन घंटे चलती है, मतलब तीन तीन घंटे चलती है, वो भी दिक्कत नहीं है। प्रारंभिक बिंदु से अठारह किलोमीटर पीछे रह जाती है, उसको देखेंगे हम लोग। पहले वो x plus y, x plus y चला, तीन घंटे चला, तीन घंटे चला, स्पीड इंटू टाइम ये डिस्टेंस है। फिर वो x माइनस वाई चला, तीन घंटे चला, डिस्टेंस सेम नहीं है, ये पहले चला फिर बाद में चला, अब दोनों का जो अंतर है यही बोल रहा है एटीन किलोमीटर, अठारह किलोमीटर कम हो जाता है। पहले चल के गया, लेकिन जब वापस आ रहा था तीन घंटे में वो अठारह किलोमीटर पीछे रह जाता है तीन घंटे चलने के बाद, यही एटीन। ठीक है, अब देखिए यहां से तो x तो x है, y क्या है, x plus x by three है, ये ऐसा इंटू थ्री। आपको ऐसे क्वेश्चंस के यूट्यूब में बहुत सारे ट्रिक्स मिल जाएंगे, लेकिन कॉन्सेप्ट को याद रखेंगे तो ट्रिक्स ऑटोमेटिक जनरेट हो जाता है, आपसे कॉन्सेप्ट समझ में रहेगा तो कभी नहीं भूलेंगे आप। ट्रिक्स तो क्या है, तुरंत समझे बनाए क्वेश्चन फिर भूल जाते हैं, लेकिन कॉन्सेप्ट हमेशा याद रहता है। चलिए मैं थ्री को कॉमन ले लेता हूँ, ये थ्री को कॉमन ले लिया तो x plus x by three, ये थ्री है क्या, हाँ थ्री माइनस एक्स, ये ऐसा हो गया, माइनस माइनस प्लस हो गया, प्लस एक्स बाई थ्री, ये एटीन हो गया। ठीक है, ये छः तीन अट्ठारह हो गया, ये सिक्स टाइम्स में कैंसिल कर लिया और ये ये कैंसिल हो गया, और two x divided by three is equal to six, तो x is equal to six into three by two, ये हो गया, ये टू टाइम्स थ्री nine, nine kilometre per hour. Question में यही पूछा हुआ था, क्या शांत जल में नाव की चाल कितनी है, मतलब x को पूछा हुआ था वो नाइन किलोमीटर पर आवर। ये हमारा आंसर। ये बहुत अच्छे प्रश्न में से एक है, बहुत अच्छे प्रश्न में से एक है। ऐसे क्वेश्चन आपसे बनना चाहिए। ये क्वेश्चन तो नहीं आएगा, यह हो सकता है आ भी जाए, लेकिन इस टाइप से क्वेश्चन आएगा। ऐसे क्वेश्चन आपसे बनना चाहिए, ऐसे क्वेश्चन में लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। ठीक है, तो ये इस टाइप से एक क्वेश्चन था। अगला एक क्वेश्चन और है, इसमें थोड़ा ऑप्शन से बनाना है, इसको भी करके देखते हैं। इस पार्ट का लास्ट क्वेश्चन रहेगा, ध्यान से सुनेंगे। एक नाव की गति स्थिर पानी में पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा है, यदि तीस किलोमीटर नदी की धारा के विरुद्ध तथा धा-, धारा के दिशा में गति करते हुए पुनः अपने स्थान पर चार घंटा तीस मिनट में वापस आ जाती है, तो नदी की धारा की गति क्या होगी। देखो ऐसा जो वर्ड्स है, वर्डिंग्स है, क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है, मतलब बहुत जबरदस्ती वो घुमाया रहता है, क्वेश्चन रहता कुछ नहीं है। और the speed of boat is fifteen kilometre in the steady water या still water, it covers thirty kilometre in upstream and downstream distance in both direction in four hours thirty minutes.
and returns to initial point. So what will be the speed of stream of the river? Speed of the stream of the river. 30 kilometre जाता है, 30 किलोमीटर आता है। ऐसा क्वेश्चन कर चुके हैं हम लोग पहले। देखिए 30 किलोमीटर जाता है, 30 किलोमीटर आता है, ठीक है, लेकिन धारा की गति हमको नहीं पता है। और क्या पता है? नाव की गति पता है, x पता है, x यानी कि 15 ये हमको पता है, ठीक, 15 प्लस y और 15 माइनस y, ये तो कर रहे थे 15 प्लस y, 15 माइनस y, ठीक है, जाता है और वापिस आता है और टोटल टाइम लेता है साढ़े चार घंटा, मतलब नाइन बाई टू। टोटल टाइम क्या लेता है वो? साढ़े चार घंटा, मतलब नाइन बाई टू ये लेता है, है ना, फोर एंड हाफ आवर्स ऐसा लेता है, चार दो आठ एक नौ, नाइन बाई टू तो आ रहा है, ठीक। ये ऐसा हमको क्या निकालना है? वाई निकालना है, ये वाई को हमको निकालना है। इस तरीके से जाएंगे, इसको सॉल्व करते जाएंगे तो बहुत समय लगेगा। ऑप्शन से चलेंगे, ऑप्शन में क्या क्या दिया हुआ है देखो, 5 kilometre per hour, 6 kilometre per hour, 8 kilometre per hour, 9 kilometre per hour, ऐसा ये दिया हुआ है, ठीक। तो ऐसे क्वेश्चन को हम लोग ऑप्शन से लेकर चलेंगे। ऑप्शन में y की जगह आप 5, 6, 8, 9 रख के देखेंगे, आंसर आ जाएगा। आंसर मेरे को यहाँ पे दिख रहा है 5 है, ठीक है, मैं उसको नहीं रख रहा हूं, मैं रखता हूं 6, ठीक है। 30 बाई यहाँ पे 6 रखूंगा, यहाँ जाएगा 21, ठीक, प्लस 30, यहाँ पे मैं 6 रखूंगा ये आएगा 9। तो इसको कैसे भी करके जोड़ तोड़ करेंगे आप तो इस तरीके से ये तो नहीं दिख रहा है, नाइन बाई टू नहीं आएगा, मतलब 4.5 नहीं आएगा, ठीक। चलिए, लेकिन यदि ऐसा कुछ करेंगे, 5 को मैं रखूंगा जब यहाँ पे, तो 15 प्लस 20 बन रहा था, 10 बन रहा है, ये सॉल्यूशन करने में इजी हो जाएगा। करके तो देखते हैं, ठीक है, ऑप्शन से करेंगे तुरंत समझ में आ जाएगा। 30, 15 प्लस 5 20 हो गया, और 30 और 15 माइनस 5 ये 10 हो गया, ठीक है। यहाँ से थ्री बाई टू और थ्री बाई टू मतलब क्या हो जाता है, one point five, one point five plus ये हो जाएगा 3, ये आ जाएगा 4.5, नाइन बाई टू वही है 4.5। इसका मतलब हमारा जो क्या लेकर चल रहे थे y, y हो जाएगा 5 किलोमीटर पर आवर। ऑप्शन ऐसा जो क्वेश्चन है हर एक पार्ट में आपको दिखाई देगा, पिछले पार्ट में भी था, इस पार्ट में भी, अगले पार्ट में भी रहेगा, ठीक है। तो अच्छा क्वेश्चन है ये, ऐसा क्वेश्चन आपसे बनना चाहिए, स्मार्टली उसको कैलकुलेट करेंगे तो आंसर आपको बन जाएगा। तो, तो boat And Stream में बहुत ऐसे ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन मिलेंगे, मेरे पास और भी क्वेश्चन हैं, मैं धीरे धीरे आपके सामने लेकर आऊंगा। आप Boat And Stream एक बार पूरा कंप्लीट सीरीज देख लेंगे तो कोई परेशानी नहीं होगी, आपसे कोई भी क्वेश्चन फिर बन जाएगा। तो मैं देवेश आप लोग के लिए ऐसे लेसन लेके आते रहूंगा, आप मेरे साथ बने रहिए, वीडियोस देखते रहिए, शेयर करते रहिए। Thank you.